छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आने वाली एसईसीएल चिरमिरी ओपन कास्ट परियोजना में ड्रिल मशीन में अचानक आग लगने के कारण मशीन जलकर भस्म। बताया जाता है कि 17 साल पुरानी ड्रिल मशीन में दो बार पहले भी आग लग चुकी थी, परंतु मशीन के रखरखाव और उचित देखरेख न होने के कारण यह मशीन जलकर भस्म हो गई। ड्रिल मशीन CILRD चार सौ चौरानवे करीब साढ़े सत्रह साल पुरानी थी। अचानक रात में आग लग जाने के कारण मशीन के काफी फल पुर्जे जलकर खाक हो गए। आग इतनी भयानक थी कि आग में काबू पाने के लिए उपस्थित कोयला श्रमिकों ने काफी मशक्कत की, परंतु समीप पानी की उचित व्यवस्था न होने के कारण आग में काबू पाने में काफी समय लगा। पानी के टैंकर की मदद से डेढ़ घंटे के बाद आग पर काबू पाया गया, जब तक कि मशीन में काफी कुछ जल चुका था। इस संबंध में अधिकारियों ने इस घटना की जांच कर घटना का पता करने की कोशिश में लगे हुए हैं। वहीं दूसरी ओर श्रमिकों ने बताया कि 2016 एवं 2010 में भी ड्रिल मशीन में आग लगी थी, उसके बावजूद भी प्रबंधक द्वारा मशीन के रखरखाव एवं मेंटेनेंस ढंग से न कराने के कारण करोड़ों की मशीनें कई पार्ट्स जलकर खाक हो गए। ब्यूरो रिपोर्ट, Samachar India NEWS, छत्तीसगढ़।